जय हो Karoli Sarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो Shiv Shakti Darbar की। बोलो राधा रमण हरि बोल। आप सभी को मेरी तरफ से जय बाबा की। मेरा नाम harshita_gola है और आज मैं आपको बताऊंगी कि जब मैंने Maa Kamakhya को Shiv Shakti हॉल में पहली बार देखा था तो मतलब क्या मेरे मन में चल रहा था। जब मैंने माँ को पहली बार देखा तो जैसे लड़के लोग कहते हैं ना, या मूवीज़ वगैरह में भी हमने सुना है, यार उसको देख करके तो बस मेरी नज़रें ही टिक गई थी कि वो इतनी खूबसूरत थी, ऐसे करके। मुझे नहीं पता ये रियल लाइफ में चीज़ें होती नहीं होती हैं, बट हाँ जब मैंने माँ को देखा ना तो मेरी भी नज़रें बस टिक गई थी। तब मुझे लगा नहीं ये लाइन बहुत ही सही कही गई है कि मैंने उन्हें देखा या मैंने उस लड़की को देखा तो मेरी नज़रें टिक गई। तो माँ भी मुझे इस तरह खूबसूरत मतलब यार लगी, वो हैं इसलिए लगी कि बस मेरी नज़रें टिक गई थी कि मैं उनसे बस यही विश कर रही थी कि माँ आप जैसा सुंदर बना दो यार, कि जो कोई मुझे देखे बस देखता रह जाए, उसकी नज़रें टिक जाए, ऐसे करके, है ना। तो मतलब ये मेरा अनुभव था या ये मेरे मन में चल रहा था जब भी, और अभी भी जब भी मैं दरबार जाती हूँ बस लगता है कि माँ को देखते रहो, एक नज़र बस देखते रहो, लगातार बस उन्हें देखते रहो। बहुत सुंदर, मतलब बहुत सुंदर। और इस वीडियो के थ्रू अगर मेरी आवाज़ माँ तक पहुँच रही है ना तो प्लीज़ माँ मुझे भी और जितनी भी लड़कियाँ हैं ना, मतलब जिनके पास अच्छा रंग रूप नहीं है, प्लीज़ हम लड़कियों पर अपनी कृपा बरसाएं और हमें अपनी सुंदरता का थोड़ा-थोड़ा परसेंट भी दे देंगी ना तो हम लोग बहुत सुंदर हो जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही है। मेरा खुद का ऐसे ही मैं बताना चाह रही थी कि हाँ मेरे मन में क्या चला था, और अगर आपके मन में भी कुछ चला हो माँ को देख करके तो प्लीज़ कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। और जय बाबा की।